सभी को नमस्ते। Bal Gyan Mandir यूट्यूब चैनल में आप सबका स्वागत है। यदि आपने इस Bal Gyan Mandir यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को अंत तक देखें। इस वीडियो में हम कक्षा पाँच, कक्षा आठ, कक्षा दस और कक्षा बारह के विद्यार्थियों के लिए महत्वपूर्ण प्रश्नों को हल करने जा रहे हैं, जो आज हमारा पाठ नंबर सात है। पाठ नंबर सात में हम रसायन विज्ञान को लेंगे और उससे संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न हैं उनको यहाँ हल करेंगे। ठीक है, संगमरमर का रासायनिक सूत्र है, इसमें चार ऑप्शन दिए हुए हैं, calcium hydroxide, calcium oxide, calcium carbonate और सोडियम क्लोराइड। तो इसमें कौन सा सही है, एक एक पर हम विचार करेंगे। कैल्शियम हाइड्रोक्साइड ये भी इसका सही आंसर नहीं है। कैल्शियम ऑक्साइड ये भी संगमरमर का रासायनिक सूत्र नहीं है। कैल्शियम कार्बोनेट, कैल्शियम कार्बोनेट इसका सही आंसर है। अब कैल्शियम कार्बोनेट क्या है इसको थोड़ा अपन विस्तार से समझ लेते हैं। अब कैल्शियम कार्बोनेट क्या है इसको पूरा समझ लेते हैं। को हम जो दीवारों पर विलयन लेते हैं, बिना बुझे हुए चूने को लेते हैं, उसका जो विलयन है वो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड होता है। अपन कैल्शियम हाइड्रोक्साइड ये कार्बन, कार्बन डाइऑक्साइड गैस के साथ जो क्रिया करते हैं, तो क्रिया करने के बाद calcium carbonate plus H two O के रूप में आते हैं। तो जो दीवार है उस पर चमक आ जाती है, उसमें भी कैल्शियम कार्बोनेट का उपयोग किया जाता है। ठीक, अब इस अभिक्रिया में निर्मित जो बुझे हुए चूने का जो विलयन का उपयोग किया गया, ये दीवारों की सफेदी करने के लिए उपयोग किया जाता है। और कैल्शियम हाइड्रोक्साइड वायु में उपस्थित कार्बन डाइऑक्साइड के साथ धीमी गति से अभिक्रिया करके दीवारों पर कैल्शियम कार्बोनेट की एक परत बना देते हैं। सफेदी करने के दो तीन दिन बाद हम देखते हैं तो वही कैल्शियम कार्बोनेट का एक निर्माण हो जाता है और इसी की वजह से दीवार एकदम सफ़ेद चमक के रूप में काम आ जाती है। ठीक है, तो ये हुआ कैल्शियम कार्बोनेट पूरा। और ये कैल्शियम कार्बोनेट का दूसरा नाम हो गया संगमरमर का रासायनिक सूत्र भी कैल्शियम कार्बोनेट ही है। Thank you.
अब हमारा प्रश्न नंबर दो, संतरे में कौन सा अम्ल होता है? तो इसके चार विकल्प दिए गए हैं, सिट्रिक अम्ल ए, एसिटिक अम्ल बी, सी टार्टरिक अम्ल, डी मेथनोइक अम्ल। तो अपन देखते हैं सबसे पहले कि सिट्रिक अम्ल, सिट्रिक अम्ल नींबू में पाया जाता है, एसिटिक अम्ल सिरके में पाया जाता है, टार्टरिक अम्ल इमली में पाया जाता है, मेथनोइक अम्ल ये नेटल में पाया जाता है। तो ये चारों चीज़ें जनरल हम जानते हैं, लेकिन इसमें संतरा शब्द अलग लिया गया। जो चीज़ नींबू में वही संतरे में है, तो इसमें भी सिट्रिक अम्ल ही पाया जाता है। तो अपना सही आंसर क्या होगा? सही उत्तर, सही उत्तर ए सिट्रिक अम्ल, सिट्रिक अम्ल। अब प्रश्न नंबर तीन है, द्रव अवस्था में पाई जाने वाली ए धातु है। इसमें चार विकल्प दिए गए हैं। पहला A carbon, B iodine, C bromine, D sulphur. तो अपन चारों पर विचार करते हैं। कार्बन है जो द्रव अवस्था में नहीं पाई जाती है, कार्बन ठीक, आयोडीन ये भी द्रव अवस्था में नहीं है, सल्फर ये भी द्रव अवस्था में नहीं है, सी है ब्रोमीन, ब्रोमीन जो है द्रव अवस्था में पाई जाने वाली ए धातु है। तो अपना जो सही आंसर है, सही उत्तर, सही उत्तर सी ब्रोमीन, इसका सही आंसर। प्रश्न नंबर चार है अपना कि शुद्ध सोना कितने कैरेट का होता है? तो सोना दो तरह का होता है, शुद्ध और जेवराती सोना। जेवराती सोना में कुछ मिलाया जाता है तो वो अशुद्ध हो जाता है। तो इसमें पीतल और तांबा दोनों धातुओं में से कोई एक धातु मिलाई जाती है या दोनों भी मिक्स मिला सकते हैं। तो अब बात कर रहे हैं हम शुद्ध सोने की, नहीं कि जेवराती सोने की। शुद्ध सोना कितने कैरेट का होता है? इसमें चार विकल्प दिए हुए हैं। पहला है ए बाईस कैरेट, बी चौबीस कैरेट, सी बीस कैरेट, डी अठारह कैरेट। तो अपना यहाँ सही आंसर होगा चौबीस कैरेट का। शुद्ध सोना सही उत्तर होगा बी चौबीस कैरेट का होता है। ठीक है।
प्रश्न नंबर पाँच, सांद्र हाइड्रोक्लोरिक अम्ल एवं सांद्र नाइट्रिक अम्ल का क्रमशः तीन अनुपात एक में बना ताजा मिश्रण क्या कहलाता है? तो इसमें भी चार विकल्प दिए गए हैं, उनमें से सही विकल्प को हमें चुनना है। ए है एक्वारेजिया, बी है विरंजक, सी है चूना, डी है बेकिंग सोडा। तो एक्वारेजिया इसका सही आंसर है। क्या है इसका सही आंसर? एक्वारेजिया। सही उत्तर ए एक्वारेजिया। अब एक्वारेजिया के बारे में थोड़ा सा और देख लेते हैं। एक्वारेजिया जो है गोल्ड को गलाने का काम करता है, गोल्ड को ये गला सकता है। इन दोनों में से किसी एक अम्ल को लिया जाए तो वो गोल्ड को नहीं गला सकता है। दोनों का यही मिश्रण इस चीज में उपयोगी है। ठीक है, तो अब इसका भी सही आंसर एक्वारेजिया है और एक्वारेजिया की ये विशेषता है। एक्वारेजिया प्रबल संसारक है और भभकता हुआ द्रव। Thank you, आपने इन प्रश्नों को पढ़ा। धन्यवाद।